प्रयागराज में अतीक, गाजीपुर मऊ में mukhtar ansari और सीवान में शहाबुद्दीन। यानी जो गेटवे ऑफ पूरब कहा जाता था प्रयागराज, वहां से लेके और ठेठ बिहार तक, सीवान तक अपराध का एक त्रिकोण था जिसमें ये तीन चेहरे अपने अपने इलाकों में अपना अपना साम्राज्य चलाते हुए भी बड़े मामलों पर, बड़े मसलों पर एक हो जाते थे। अतीक, मुख्तार और शहाबुद्दीन। चाहे बड़े अपराध के लिए हथियार जुटाने हो, चाहे किसी बड़े कांड को अंजाम देना हो, और चाहे कांड हो जाने के बाद अपने शूटर्स को कहीं दूसरी जगह पनाह दिलवानी हो, इन सब कामों में ये तीनों एक दूसरे के मददगार होते थे। अब आज तस्वीर ये है कि शहाबुद्दीन नहीं रहे, अतीक नहीं रहे, मुख्तार एंड अंसारी ब्रदर्स हमेशा के लिए मानकर चलिए जेल में हैं। उनके घर परिवार में जो जेल से बाहर है वो फरार है, बाकी घर परिवार भी जेल में है। कोई कभी कल्पना करता था कि ऐसी परिस्थिति भी बन सकती है क्या कि समग्र पूर्वांचल में ये जो एक अपराध का विकट और विचित्र त्रिकोण था वो ध्वस्तीभूत हो जाएगा? हो गया। mukhtar ansari और उसके सांसद भाई afzal ansari को जिस गैंगस्टर मामले में सजा हुई, उसका एक फॉल आउट ये हुआ कि अफजाल की सदस्यता भी चली गई लोकसभा की, और दूसरा ये कि अब इनके परिवार में चुनाव लड़ने का भी काम खत्म हो गया, कोई चुनाव भी नहीं लड़ सकता, ना अफजाल ना मुख्तार। तो जो एक अपराधी के आवरण के ऊपर एक दूसरा आवरण, जैसे कुर्ते के ऊपर आप जैकेट पहन लो, वैसा जो था कि माननीय भी हैं हम, ये जो एक कवच हासिल होता था वो कवच भी अब खत्म हो गया। और मजे की बात देखिए कि कृष्णानंद राय की हत्या वाले मूल मामले में mukhtar ansari और उसके शूटर बरी हो गए थे। याद है ना आपको किस लिए बरी हो गए थे? क्या तर्क दिया था अदालत ने? उसने कहा था कि या तो गवाह आए नहीं या आए तो हॉस्टाइल हो गए, इसलिए बरी हो गए थे मुख्तार एंड कंपनी।
ये अलग बात है कि कृष्णानंद राय की पत्नी अलका राय ने उसको हाई कोर्ट में चुनौती दी है सीबीआई कोर्ट के फैसले को, लेकिन मूल केस में फिलहाल अंसारी एंड कंपनी बरी था। लेकिन रुंगटा से लेके कृष्णानंद तक जितने अपराध थे मुख्तार के गिरोह के, उन सबको एक जगह इकट्ठा करके मुख्तार अफजाल पर गैंगस्टर लगाया गया 2007 में, और उसके बाद लगातार 2010 में उस पर चार्जशीट हुई और लगातार उस पर अभियोजन काम करता रहा करता रहा। और जब उत्तर प्रदेश में सत्ता परिवर्तन हुआ और भारतीय जनता पार्टी की योगी आदित्यनाथ की अगुवाई वाली सरकार आई, तो उसके बाद फिर इस मामले में धुआंधार तेजी आई और मुख्तार के खिलाफ गवाह भागे नहीं, डरे नहीं, मारे नहीं गए, आए और अदालत में छाती ठोक कर गवाही दी। ये बहुत बड़ा परिवर्तन है उत्तर प्रदेश के इतिहास में कि मुख्तार के खिलाफ गवाह मारे मारे नहीं जाएं, डरे नहीं, कांपे नहीं, आए और गवाही दे के जाएं और फिर सुरक्षित रहें। बड़ी चीज है। इससे पहले कभी कोई सोच भी नहीं सकता था कि मुख्तार के खिलाफ गवाही होगी, और गवाही होगी तो गवाह फिर उसके बाद जिंदा रहेगा। इस बार हुआ। पूर्वांचल में सबसे खतरनाक माफिया मुख्तार एंड कंपनी अब अपने टूटे मनोबल के साथ सपरिवार जेल में है। राजनीति का दरवाजा बंद हो गया, माननीय होने की सारी हसरतें खत्म हो गई। प्रयागराज में अतीक ढेर हो गए और यहां मुख्तार और अफजाल जेल के सीखचों के भीतर। क्या वास्तव में उत्तर प्रदेश एक नया इतिहास रच रहा है? क्या उत्तर प्रदेश को ये संगठित अपराधी और माफियाओं से मुक्ति दिलाने का जो अभियान है वो अपने स्वर्णिम दौर में है?